अब एम के सोलह को मैं छह में तो चला ही रहा हूँ, लेकिन ऊपर से भैया झाड़ी में भी एडजस्ट कर रहे हैं, ताकि गलत सीन ज़्यादा हो। तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक बिरान न्यू pubg दो मोबाइल गेम प्ले वीडियो में, जिसमें तुम्हारा भाई एम के चौदह को भैया कतई छह एक्स लगा के पेलता है। और यार जो ही सेटिस्फैक्शन मिलती है ना ये करके, अलग लेवल पे होती है। और ऐसा भी नहीं है कि यार वो गने मुझे थोड़ा आगे जाके मिलेगी, है ना, कहीं हम जाएँगे डिरॉप लूटने पहाड़ों के बीच, जंगल के पार। यार मैं निंजा हथौड़ी वाली लाइन क्यों बोल रहा हूँ? खैर वो सब छोड़ो, अब ऐसा नहीं है कि हम डिरॉप लूटने कहीं जाएँगे भैया, यहीं पे जॉर्ज में ही बंदे भैया फ्लेयर वगैरह मंगाते और ग्रोजा प्लस एम के से पेलने की कोशिश करेंगे हमें। अब एक बंदे की पेटी बना दी तो मैं करता हूँ अंधा रस, और उतरते ही भैया ठिलना ठिलाना चालू हो जाता है, गलत सीन चालू हो चुके हैं। मतलब पता नहीं यहाँ पे गोलियाँ चल रही थी भैया, यहाँ से बंदे भग रहे थे, वो बंदा उधर भेरा उसमें कब और क्यों कैसे आया यार हमें कद्दू भी नहीं पता। खैर दिक्कत की बात नहीं है यार, बदला लेंगे और सबको पेलेंगे, टेंशन मत लो। रिवाइव होते ही स्प्रे वगैरह दूँगा मैं उसे। अब हमारे भाई भगने की नाकाम कोशिश कर रहे होते तो पकड़ लिया है और पेटी भी जरूर बनेगी, दिक्कत की बात नहीं है। लेकिन उससे पहले मैं हीलिंग हुलिंग पोत लेता हूं और इन्हें पेलता हूं यार जो पीछे से मिनी चौदह वगैरह चला रहे हैं, पता नहीं कहां कहां बैठे पड़े। तो हाँ बढ़ता हूं मैं इसकी तरफ आगे। अब हमारे इन भाई ने डिरॉप शॉट बहुत ही बढ़िया दिया था, ठीक है, लेकिन सीन क्या होता है, मैं राइट पे चल जाता हूं और डिरॉप शॉट का कद्दू कोई फायदा नहीं होता। मैं वापस आता हूं, देखता हूं भैया लेटे पड़े, तो हाँ सीधा पेटी बन चुकी है हमारे भाई की, लेकिन आगे और भी बंदे हैं, तो टाइम आ गया है दोबारा अपना एम फोर चलाने का। और उस बंदे को जैसे तैसे मैं नॉक करके धैड़ पैड नीचे आता हूं, है ना। अब देखो क्या सीन है, एक नॉक हो गया, अपने को टाइम मिल गया है हील हुल पोतने का और रिवाइव वगैरह पेलने का। तो देखो यार जिस हिसाब से वो गोली पेल रहे थे ना, मुझे नहीं लगता वो रुकने वालों में से हैं, वो कैंपिंग नहीं करेंगे, वो घुस के पेलने वालों में से बंदे हैं। तो हाँ वो लोग आने वाले हैं, मैं पेन किलर वगैरह पेल देता हूँ, है ना, क्योंकि भाई हीलिंग के नाम पे यही और एक आध सस्ते बैंडेज पड़े, और बेस्ट के नाम पे मेरे पे कद्दू कुछ नहीं है भैया, नंगा घूम रहा हूं अभी तक। मतलब किसी ने एक आधी गोली भी पेल दी ना भैया, सीधा नॉक धैड़ पैड़ में, और ये लोग आगे रस करते हैं।
बैंडेज
और उनका एक बंदा मेरे प्री फायर के चपेट में आ गया, तो देखो उन्होंने अंधा रस किया, अब हमारी बारी है अंधा रस करने की।
अब देखो यार, मुझे ऐसा शौक नहीं है कि भैया हिल डुल के पेलने का, है ना। मतलब पहले मैं भगते हुए आया, राइट पे कूदा, लेफ्ट पे गया, फिर ड्रॉप शॉट पे लाया। यार मुझे शौक नहीं है इतना हिलने का, गड़बड़ हो जाती है कभी कभी इतना हिलने से। लेकिन वेस्ट के नाम पे जब कद्दू कुछ ना हो तो यार ये सब करना पड़ता है, क्योंकि अगर इतना नहीं हिलूंगा और एक आध गोली लग गई, नॉक हो गया तो गड़बड़ हो जाएगी। खासकर अगर भाई ने भैया एक हेम वगैरह पटका दी होती ना भाई, मेरे ख्याल से एक आधी गोली में ही नॉक हो जाता मैं। खैर अब आगे फ्लेयर आ चुका है, मैंने ध्यान नहीं दिया था इस बात पे ज्यादा देर तक, लेकिन जब ग्रोजा और एम के चौदह पड़ती है ना तभी होश आता है यार। खैर आगे जा ही रहा हूं मैं, एम फोर है तो यार एम फोर भी बढ़िया गन है और डीपी भी है, तो हाँ काम चलाओ बंदे पेल ही देंगे हम।
दे रहा है पेल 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 पेल।
बहुत डैमेज दिया।
अब हमारे भाई ने डैमेज दिया, मैं आया भैया गन हटा के भग रहा था बिल्कुल चोड़ में, मतलब मुझे लग नहीं रहा था यहाँ पे कोई होगा, लेकिन बंदा दिखता है, मैं बोलता हूँ भाई गन निकालो, ठीक है। आधे सेकंड तो भैया गन ही नहीं निकली, चार पांच बार दबाया गन का बटन तब जाके गन निकल रही है और उसकी पेटी बना दी। अब आगे बंदे बैठे पड़े हैं और मुझे पता नहीं चल रहा, समझ में नहीं आ रहा कि भाई बंदे हैं कहाँ, क्या वो टावर पे चढ़े हैं या पीछे सांप बने या यहीं कहीं कंटेनरों में टीपी पी ले रहे हैं। और आखिरकार एक आध बंदे दिखना चालू होते हैं यहाँ पे।
आ रहा है। तो लेफ़्ट में से आ रहा है।
भाई हाँ लॉल।
वो राइट में।
अब पहले तो मैं पूरे जोश में था, बिल्कुल नंगा अंधा रस कर रहा था, फिर ग्रोजा चलती है तो हाँ यार थोड़ी फट रही है, लेकिन रस तो फिर भी करेंगे।
लियोट पे
और इस ग्रोजा वाले बंदे को मैं डीपी अट्ठाईस से पेल जाता हूं, ठीक है। और ये चीज मैंने गेम खेलते समय नहीं देखी थी, लेकिन अब देख रहा हूं तो भैया बगैर वेस्ट रस किया भाई पे, बगैर वेस्ट के, ठीक है। मतलब यार यहाँ पे ठिलना पक्का हो जाता, लेकिन मैं क्या करता हूं, सिर्फ सर पे गोलियां पेलता हूं, जितना हो सके धैड़ पैड़ सर पे गोलियां पेलता हूं। उसकी दो गोली लगती है मेरे, पता नहीं कहां पे पांव पूं में कहीं पे भी मारता है वो, मेरी हेल्थ की ऐसी तैसी हो जाती है भाई। लेकिन हाँ अभी भी जिंदा है, मुझे नहीं पता क्यों और कैसे, लेकिन जिंदा है तो सही है यार, जिंदा होना बढ़िया बात है। और अब आगे की तरफ बढ़ेंगे, यहाँ पे एम के चौदह और ग्रोजा उठा लिया मैंने। सोचो भाई क्या डैमेज देंगी ये दो गने, मतलब क्लोज रेंज में भैया इसके बाद भी अगर मुझे कोई ठिला जाता है ना तो बहुत ज्यादा शर्म की बात हो जाएगी यार। हाँ वो अलग है, कतई चार पांच बंदों ने घेर के पेला, वो अलग बात हो जाती है।
अब पहले आता है सस्ता एम, उसके बाद आता है भैया हमें माफ करो हमसे ना हो पाएगा। और यहाँ पे मैं तीन चार बोलने वाला था लेकिन यार दिमाग ही काम नहीं किया। मतलब देखो यार ये मिनी चौदह एम के चौदह ऐसे एक एक गोली चला के यार हमसे नहीं हो पाता, तो मैं बोलता हूँ यार एक नॉक हो जाए जैसे तैसे, अंधा रस करते हैं इन पे भी फिर। और ये तो मुझे खुद नहीं पता कि ये बंदा कैसे नॉक हो गया, लेकिन देखो नॉक हो चुका है तो टाइम आ गया है गाड़ी उठा के पटकने का घर पे और अंधा रस करने का। मतलब एम के चौदह होगी यार स्नाइपर के लिए, स्नाइपिंग के लिए बनी होगी, लेकिन यार हम तो इसे घर पे घुस के पेलने में काम करते हैं। और ये तभी बोला जाता है जब आपकी ये स्नाइपिंग और ऐसे एस के एस वगैरह चलाना बहुत सस्ता हो, तो हाँ ऑटोमेटिक में चलाएंगे हम बिल्कुल। तो घुस रहा हूं मैं एम के चौदह लेके, बंदा रिवाइव भी हो चुका है अभी तक। अब देखो दोनों गाने तो यार दोनों इस्तेमाल करके पेलेंगे, एक को एम के चौदह पटकाई, अब ग्रोजा की बारी। अब ये बंदा उछल पटक करके न जाने किधर कूदने की कोशिश कर रहा था, मैं इसे टाइम पे ही पकड़ लेता हूं, है ना। कहीं ये खिड़की से नीचे कूदता फिर नीचे कैंपिंग करता, यार दिक्कत हो जाती। तो इस इन दोनों की पकड़ के पेटी बना दी रोजहॉक में भाई। इस बार दो ही बंदे मिले, लेकिन देखो यार कुछ कुछ तो मिला भाई, खाली तो नहीं गए। और मुझे छह मिल गया है और स्प्रे वगैरह अंधा स्प्रे बहुत ही जल्द होने वाला है। मतलब अभी तो भाई टैप टैप करके चलाऊंगा, है ना, क्योंकि यार ढीठता अभी सुधरी नहीं है, अभी हार नहीं माना हूं मैं टैप टैप करके चलाने में। और उसके बाद जब बेइज्जती अच्छे से हो जाएगी टैप टैप करके चलाने में, तब भैया अंधा स्प्रे देंगे। तो मैं जा रहा हूं, फ्लेयर वगैरह चलाई होती है बंदों ने, उधर पे जाके पेलेंगे उन्हें। तो मैं रिलोड करता हूं और गलत सीन देखो आप। अब पहले मैंने इन दोनों को पता नहीं पांच छह गोलियां पेली, उसके बाद ये दोनों ड्रॉप के पीछे छुप गए। मैंने बोला सही है यार, बंदे छुप रखे हैं, धैड़ पैड रिलोड पेलता हूं। जैसे ही रिलोड का बटन दबाया मैंने भाई दोनों भगना चालू कर देते हैं। और भाई बोट का भी क्या ही बोले, मतलब भाई क्यों जहां पे फाइट होती है वहीं पे क्यों आना इन्हें। और मुझे लग रहा था ये गिल्ली सूट वाला बंदा ना पेल देगा मुझे, मतलब वो भी इतना ज्यादा मचल रहा था कि क्या ही बताऊं।
यार मेरा कट्टा गिर गया। यार फ्लेयर गन की वजह से कट्टा गिर रहा है भाई।
अब भाई pubg में ना लोग खुश होते जब फ्लेयर गन मिलती है, मतलब बोलते भैया फ्लेयर गन मिल गई भाई, गेम सफल हो गया, मजा टैप आ गया। और हमारे भाई रो रहे हैं कि यार फ्लेयर गन की वजह से मेरा कट्टा गिर रहा है बार बार। मतलब अपना बंदा ये जो होता है भाई, ये सस्ता कैरेक्टर, ये फ्लेयर गन उठाता है चाहे कुछ भी हो, चाहे वो खाली क्यों ना पड़ी हो। तो भाई का कट्टा बार बार नीचे गिर रहा था और फ्लेयर गन उठा रहा था बंदा यार।
मतलब क्यों चलाना है कट्टा यार, इनके भी अलग ही नशे हैं। खैर यहाँ पे अकेली स्क्वाड ये दो बंदे नहीं होते, और भी बंदे बाकी हैं। और मैं गाड़ी पे जा ही रहा होता हूँ कि यार मुझे मिनी चौदह से पेलने की कोशिश की जाती है।
ओके।
अब देखो मैं सिंगल से हटा चुका हूं गन को, मैं बोलता हूं यार चाहे कुछ भी हो चलाएंगे ऑटो में, भले ही एक गोली चलानी हो मुझे, लेकिन चलाऊंगा तो भाई ऑटो में ही चलाऊंगा। और एक बंदा पेड़ के पीछे बैठ के मिनी चौदह पटका रहा है। अब यहाँ पे टोटल दो दो करके मेरे ख्याल से पांच गोली चलाने के बाद इस बंदे को पेल दिया। मैं बस सोच रहा होता हूं कि भाई अब किया जाए तो क्या किया जाए, बंदे किधर हैं, कैसे पेटी बनाए इनकी। तो देखो लेफ्ट में जो पेड़ पूड़ है, ये जो दो महंगे पेड़ है, यहाँ पे इनके पीछे भी एक बंदा बैठा है और भाई पीक नहीं कर रहा है वो। मतलब ये मिनी चौदह वाला बंदा तो यार फुल चौड़ में था, पीक पे पीक दे रहा था बंदा, लेकिन जो बंदा लेफ्ट में यार वो पीक नहीं दे रहा है। तो मैं बोलता हूँ भाई गाड़ी में बैठो, जो होगा देखा जाएगा, और मैं बैठता नहीं गाड़ी में। अब आपको लग रहा होगा यार यहाँ पे मैंने सौ I Q Gameplay किया है ना, गाड़ी आगे गई मैं नहीं गया, तो ऐसा कद्दू कुछ नहीं हुआ। मतलब मैं गेट इन दबा रहा था, मैं गया नहीं अंदर, तो मैंने बोला चलो पहले देते हैं, और तुक्के तुक्के में यार बंदा ठिल गया। सही है यार, मतलब कभी कभी गलती से सौ I Q Gameplay भी हो जाते हैं। तो उसे नॉक कर दिया है, समोक में बंदे बैठे हैं, तो घुस जाता हूं मैं अपनी एम के चौदह लेके अंदर।
फिर एक
अब मैं सोच रहा था यार कि कई दिनों बाद चलो भाई आखिरकार समोक में एडजस्ट करने का मौका तो मिला, लेकिन जैसे ही मैं समोक में घुसता हूं भाई बाहर भग लेते हैं। और मेरी ढीठता देख रहे हो, मतलब कभी भी समोक होता है तो हर कोई क्या सोचता है कि भैया समोक खाली हो और हम इनकी पेटी बनाए। मैं भाई मैं चाहता हूं कि यार समोक वही रहे, मैं अंदर घुसूं, गलत सीन करूं और समोक में एडजस्ट उडजस्ट करके पेलूं। और यही वजह है कई बार भैया बेरहमी से पेटी बनती है मेरी, मतलब मुझे खुद पता नहीं चलता पेटी कब बन गई, क्योंकि समूह में घुसा पड़ा होता हूं मैं। खैर इनको पेल दिया है एम के चौदह और ग्रोजा ये मेरे पास, मतलब जब तक ए डब्ल्यू एम नहीं मिलती भैया एम के चौदह को ही रखेंगे। और आगे बढ़ रहा हूं भाई, और आगे बंदे बैठे पड़े तो इन्हें भी पेलने की कोशिश करते हैं।
ओपी
अबे इसका यार मैं अटक गया।
यार एक
भाई
सही में कट्टा।
लॉल इसे हेड मारा।
अब पहले ना मैं यहाँ पे अंधा रस नहीं करने वाला था, मतलब मैं बगल वाले नीचे कमरे में गया था। मैंने सोचा यार ड्रिंक ड्रुंक पीता हूँ, मजे से बिल्कुल आराम से जाएँगे मस्ती में। लेकिन हमारे भाई कट्टा लेके चढ़ जाते ऊपर, कट्टा लेके, मतलब भैया हलवा समझ के कट्टा लेके भाई ऊपर है। मैं बोलता हूँ यार गोलियाँ क्यों चल रही है, बाद में देखता हूँ कि भाई ऊपर पहुँचे पड़े, तो मैं बोलता हूँ यार जल्दी घुसो नहीं तो पेटी पुटी बन जाएगी। तो यहाँ दो बंदे बैठे पड़े होते, एक यार साइड में होता है, मुझे लगा था एक ही होगा, खैर इनको पेल दिया और आगे से एक गाड़ी आती है।
रुक गया वो।
अब इस बंदे को एम के छह एक्स से काफी ज्यादा स्प्रे दिया है मैंने, ग्रोजा की भी गोलियाँ पेल दी हैं। तो हाँ यार इसमें कुछ भी हो अंधा घुसना पड़ेगा ही हमको अंदर। और हमारे ये भाई भी कम नहीं होते, मतलब भाई पे ड्रॉप की गनी थी, अब ये कहाँ से चुरा के लाए, जो भी हो यार अपने को क्या, अपन पे एम के चौदह और ग्रोजा ही है तो यही चलाएँगे हम। यार इस क्लोज रेंज में ना डैमेज कुछ ज्यादा ही हो जाएगा, मतलब पहले मैं एम के चौदह पटकाऊंगा, उसके बाद ग्रोजा बदल के यार गलत सीन हो जाएँगे पूरी स्क्वाड के साथ। और अब टेंशन मतलब क्योंकि अब एम के चौदह और छह एक्स का बहुत ही ज्यादा गलत स्प्रे वगैरह करने वाले हैं, तो हाँ पहले काफी सारी गोलियाँ नहीं लगेंगी, लेकिन उसके बाद जब लगना चालू होंगी ना रुकेंगी नहीं फिर। अब आगे पे एक बंदा दिख चुका है, 20 गोलियाँ बर्बाद करने के बाद मुझे समझ नहीं आई है भाई मैं अभी भी ऑटो में चला रहा हूँ, है ना। मतलब वैसे दो चार गोली लगी थी भाई को, लगभग नॉक होने ही वाला होगा भाई। और वैसे भी ओपन है यार, तो मतलब सांप का चक्कर मौत से टक्कर कभी भी कहीं पे भी हो सकता है। लेकिन ढीठ है, गाड़ी से धुआँ भी आ रहा है, पर रस तो भैया करके ही रहेंगे चाहे कुछ भी हो जाए।
लेफ़्ट
अब एम के सोलह को मैं छह एक्स में तो चला ही रहा हूँ, लेकिन ऊपर से भैया झाड़ी में भी एडजस्ट कर रहे हैं ताकि गलत सीन ज्यादा हो। और टेंशन मत लो यार, क्योंकि इस भाई की पूरी स्क्वाड आगे बैठी पड़ी है, तो सबको भाई छह एक्स से ही पेलेंगे यहाँ पे।
आगे बंदा आगे बंदा।
अब यहाँ पे बस एक ही चीज की कमी है, वो है सांप का चक्कर मौत से टक्कर।
और यहाँ पर है।
Enemies ahead.
वो अबे ओम वाला लेफ़्ट
और सांप को भी पेल दिया, लेफ्ट से भैया कोई ए डब्ल्यू एम पटका रहा था उसे भी पेल दिया। अब एक बंदा है जो ये स्मोक वगैरह बना रहा है, तो क्यों ना उसे ग्रोजा पटका के पेला जाए, क्यों नहीं।
ओपी
और यहाँ पे ओपन में पूरे चार बंदे बैठे पड़े होते हैं। मैं आता हूँ भैया अपनी एम के चौदह प्लस छह एक्स लेके और सबके सब ठिल चुके हैं। तो यार अगर आपने अभी तक लाइक के बटन को नीला टैप नहीं किया है, अगर उसे पेला नहीं है तो यार यही टाइम है, यही मौका है, पेल दो यार लाइक के बटन को, बिल्कुल नीला टैप कर दो। ये जो आसमान दिख रहा है ना कतई ब्लू टाइप कर दो, मजा आ जाएगा आपको भी। और हाँ यार एम के चौदह मतलब देखो क्लोज रेंज में आप ऑटो पे चलाते हो क्या ही डैमेज होता है, अरे बहुत खतरनाक डैमेज होता है। सोचो अगर कोई स्प्रे वगैरह दे रहा है और उसकी गोलियां लग रही है तो यार कितने जल्दी बंदे नॉक होंगे। खैर यहाँ पे ए डब्ल्यू एम उठा लिया है तो गलती से हेडशॉट का टाइम आ चुका है। और आखिरी भाई मतलब होता है ना जब बारिश होती है तब आप खिड़की से बाहर देखते हो कि भाई क्या ही मौसम हो रहा है, तो ये भाई भी वही कर रहे थे, बस इनकी खिड़की में जाली नहीं लगी थी तो हाँ सीधा सर पे गोली लगती है। तो इस बंदे को पेल दिया, अब बस एक ही बंदा बाकी है। और आपको पता है यार मतलब एक आखिरी बंदा बाकी है, सर्कल ओपन में है तो क्या होगा आपको पता होना भी चाहिए अभी तक। सांप का चक्कर मौत से टक्कर। लेकिन देखो क्योंकि हम तीन लोग हैं तो यार मतलब मजाक में कर लेंगे इस भाई को, बिल्कुल ऐसा नहीं कि भाई सांप यार फटी पड़ी है, नहीं यार, बिल्कुल मजाक में चौड़ में घूम रहे होते हैं हम लोग, ढूंढ रहे होते हैं बंदे को और आखिरकार मिलता है वो हमें।
ओ
वही पीछे। हाँ भैया किसने
और देखो मैं मजाक नहीं कर रहा, इस बंदे को ढूंढते ढूंढते ना यहीं पे मेरे ख्याल से चार पांच मिनट बीत जाते हैं। मतलब तीस मिनट का मैच होता है, सबको पेल के रख दिया भैया एम के चौदह वगैरह से। आखिरी बंदे को ढूंढते ढूंढते पांच दस मिनट लग गए यार, क्या ही गलत सीन होगा। चार पांच मिनट दस ज्यादा हो गया। खैर इसके साथ गलत सीन करने निकल पड़ते हैं हम ऊपर।
हेलो भाई हेलो हेलो भाई।
Enemies ahead!
hello hello bro hello bro
हेलो भाई हेलो। हेलो भाई सुनो। नहीं नहीं क्या कर रहा है? <laughs>
hello bro smoke कर रहा हूँ।
अब हेलो ब्रो ब्रा का तो मुझे नहीं पता यार, लेकिन अगर थोड़ी देर और रुकता ना मैं, ये बंदा नीचे आके सबकी पेटी बना डालता। मतलब ये दोनों कूद रहे हैं, उछल रहे हैं भैया, हेलो ब्रो ब्रा सब कुछ वहीं पे चल रहा है हॉल पे, वो सुनने को राजी नहीं। वो बोलता है भाई मैं तो एक एम चलाऊंगा, लेकिन हाँ मैं बोलता हूँ यार पकड़ लो भाई, अब बहुत मौका दे दिया इसे, अब पेल दो भाई को, लड़ना है तो लड़ाई करेंगे भाई से। तो उसकी पेटी बन चुकी है और इसी के साथ चिकन चुकन हो जाता है। तो हाँ भाई लोग यार आज की वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जाते जाते वन एक्स बेट को चेकआउट करना मत भूलना और वीडियो को लाइक करना मत भूलना यार। पेल दो लाइक के बटन को, नीला टैप कर दो, इस ब्लू, ये ब्लू है ये डासिया, खैर जो भी यार आप नीला कर दो लाइक के बटन को पेल के कतई। और अगर आप यहाँ पे नए हो तो यार सब सब्सक्राइब करो और भी ऐसे ही गलत सीन और सस्ती कमेंट्री के लिए।